साथियों, सीटेट का जो नया नोटिफिकेशन आया है आज, उसमें क्या बताया गया है आइए जानते हैं। नमस्कार, मैं जयसिंह खर्ब, स्वागत है आपका testbook supercoaching पर। साथियों, आज सीटेट का जो ये नया नोटिफिकेशन हमें देखने को मिल रहा है, इसमें दर्शाया गया है, इसमें बताया गया है कि जो आपकी सीटेट की परीक्षा हुई थी अभी 2022 में, जी हाँ मेरे प्यारे साथियों, दिसंबर से लेकर के और फरवरी तक ये आपकी परीक्षा चली थी। इसमें कितने साथी जो हैं इस परीक्षा को पास कर पाए हैं और कितने साथी इस परीक्षा को पास नहीं कर सके हैं, इन सभी बातों का जिक्र इसमें कर दिया गया है। यहां पर हमें बताया गया है कि जो दिसंबर 2022 वाली परीक्षा है, इस परीक्षा के अंदर पेपर 1 के लिए जो कैंडिडेट रजिस्टर करते हैं उनकी संख्या है 17,04,282। लेकिन साथियों जो अपीयर होते हैं उनकी संख्या कम हो जाती है। इस परीक्षा को देने के लिए सिर्फ 14,22,959 जो साथी हैं वो जाते हैं। अब आप सीधा सीधा यहां से देखिए कि 17 लाख से सिर्फ 14 लाख कैंडिडेट हो जाते हैं। उसके बाद में जो क्वालिफाई कर पाए, जो पास कर पाए, जो 90 या उससे ज्यादा नंबर ले पाए हैं, उनकी संख्या तो आप देखेंगे कि 6 लाख से भी कम रह गई है। इसी तरीके से हम देखते हैं पेपर 2 को लेकर के भी हमें यहां बतलाया गया है कि पेपर 2 के लिए जिन्होंने अप्लाई किया है वो 15,39,464 हैं। अब कुछ साथी ऐसे भी होते हैं जो पेपर 1 और पेपर 2 दोनों की परीक्षाएं अपनी दे रहे होते हैं, लेकिन इस 15 लाख में से परीक्षा को देने के लिए जो पहुंचते हैं वो 12,76,000 है ना 71 साथी हमारे पहुंचते हैं। आप देखिए, रजिस्टर जो कर रहे हैं वो सभी परीक्षा को देने के लिए जा नहीं रहे हैं, जा रहे हैं कम। और इसमें से अब जो पास हो रहे हैं, इस परीक्षा को जिन्होंने पास कर लिया है वो इससे भी कम है, 3,76,025 साथी, 4 लाख साथी भी इस परीक्षा को पास नहीं कर पाए। तो साथियों, हम यहां पर अभी देखते हैं कि इस परीक्षा को पास हमारे सभी साथी क्यों नहीं कर पाते हैं। इसमें तो कोई कट ऑफ मेरिट लिस्ट का भी पंगा नहीं है, कोई नेगेटिव मार्किंग भी यहां पर नहीं है, तो समस्या क्या है? देखिए, सीटेट की जो परीक्षा है वो 2011 में होनी शुरू हुई थी। पहले ऑफलाइन होती थी, अब ऑनलाइन आपकी ये परीक्षा हो रही है। तो इस परीक्षा में ना जो आपकी NCERT की किताबें हैं उनको अगर आप ध्यान से पढ़ लेंगे तो पेपर को पास कर लेंगे। NCERT ने अपनी जितनी भी अलग अलग किताबें बनाई हुई हैं, हमारे साथी ना उन किताबों पर गौर नहीं करते हैं। प्रीवियस ईयर के जितने भी आपके पास में पेपर हैं सीटेट के, आप उनसे भी प्रैक्टिस अगर कर लेंगे ना तो भी आप अपनी परीक्षाओं को पास कर लेंगे। समस्या क्या है कि प्रैक्टिस करते नहीं हैं। जब पेपर नज़दीक आते हैं तो उससे कुछ दिन पहले ऐसा लगता है कि सिर्फ और सिर्फ वीडियोस देख लें और पेपर पास हो जाएगा। साथियों, ऐसा नहीं होता है, आपको समय देना होता है।
कॉपी किताबों के साथ बैठना होता है, फिर जाकर के कहीं परीक्षाएं पास हो पाती हैं। हर एक परीक्षा अपने आप में अहम होती है। जिनकी परीक्षाएं पास हो गई हैं, आप जरा उनसे पूछिए, हमारे वो साथी जो परीक्षा पास नहीं कर पाए, कि ऐसा आपने अलग क्या किया था, तो वो आपको एक ही बात कहेंगे कि हमने अपनी ओर से इस ढंग से, इस तरीके से अपनी तैयारी की थी। अब वो साथी जो पढ़े थे लेकिन फिर भी पास नहीं कर पाए, तो उन्हें तो ये सीखने की आवश्यकता है कि आखिरकार कमी कहां पर रह गई है, कोई तो कमी हुई है। तो साथियों, हमें अपने आप पर ध्यान देना है, हम कैसे बेटर हो सकते हैं, हम कैसे बेटर कर सकते हैं। इस तरीके से अगर हम लोग सोच कर चलेंगे अपनी ज़िंदगी में, तो हम भी हर एक परीक्षा को पास कर सकेंगे। बाकी सबने किया है, तो जो हमारे साथी नहीं क्रैक कर पाए थे, वो सभी साथी अब इस वर्ष होने जा रही जो सीटेट की परीक्षा है उसकी तैयारी अपनी करें, अच्छे से करें, खूब मेहनत करें। मेहनत करोगे फल जरूर मिलेगा, आज ना सही तो कल मिलेगा।